सामना करना पड़ेगा। एक एक रिएक्शन इस पर ले लेते हैं। आ, हमारे साथ जो मेहमान बने हुए हैं, सबसे पहले आ, मैं पहली प्रतिक्रिया लूंगा मृणाल पंत जी की, फिर गुलरेज शेख साहब की तरफ चलूंगा। जी।
कांग्रेस पार्टी ने अपनी सीटें दोगुनी से ज़्यादा अभी तक बढ़ा ली।
हम्म।
एनडीए को पूरे गठबंधन के तौर पे हम सरकार बनाने के काफ़ी करीब हैं, हालांकि नंबर तक अभी तक नहीं पहुंच पाए।
हम्म।
दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी, जिसके पास 300 से ज़्यादा सीटें अकेली पार्टी की थी, वो बमुश्किल 230 के आसपास दिखाई दे रही है। काउंटिंग खत्म होते होते और इसमें कितनी कमी आएगी वो हम सब देखेंगे। गठबंधन के तौर पे एनडीए की जो पार्टियां हैं,
एक छोटा अपडेट दे देते हैं मृणाल जी, फिर आप बात पूरी कर लीजिएगा। जी ऋषभ
जी, और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां पर ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। सायरन बज चुका है और यानी इसका मतलब एक बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। और बड़ी खबर क्या है, फ्लैश कीजिए। तो ये बड़ी खबर
ये नड्डा जी के, नड्डा साहब के घर पहुंचे हैं अमित शाह और राजनाथ सिंह।
जी, तो ये जेपी नड्डा के घर पहुंचे हैं।
जेपी नड्डा राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं बीजेपी के, उनके घर पहुंचे हैं। तो अब देखिए, अब बातचीत, सलाह मशवरा, गठबंधन के दलों को मैसेजिंग करना, उनके साथ आगे की रणनीति तय करना, अब शाम को जब दोनों ही दलों के प्रमुख नेता मीडिया से बात करेंगे या कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे, जहां तक मेरा अनुमान है कि दोनों ही पार्टियों के नेता, प्रमुख नेता मीडिया से बात न करके कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए अपना मैसेज मीडिया तक और देश तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे और इसकी संभावना मुझे अधिक लगती है। और आप ठीक थे ऋषभ, अभी राहुल गांधी भी पहुंचे हैं, पहुंचने वाले हैं, पहुंचे नहीं हैं, तो अभी जेपी नड्डा के घर पहुंचे हैं अमित शाह जी और राजनाथ सिंह, और रणनीतियों का दौर इस समय जोरों पर है, रणनीतियां काफी आगे बढ़ रही हैं। जी मृणाल जी, बात पूरी कीजिए।
तो फिलहाल जो एनडीए की स्थिति में है उसमें केवल दो ही पार्टी हैं जिनके पास निर्णायक नंबर हैं, जिनमें से एक नीतीश जी की पार्टी है बिहार में और दूसरी तेलुगु देशम पार्टी है।
हम्म।
अब नीतीश जी के बारे में तो दिग्विजय सिंह जी बता ही चुके हैं कि उनका इंडिया गठबंधन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका थी। देश में जो 8-10 बड़े नेता हैं जो पीएम मटेरियल हैं, उनमें नीतीश जी हैं। मुझे नहीं लगता कि नीतीश जी किसी के अधीन काम करना स्वीकार करेंगे, खास तौर पे ऐसे समय में जब उन्होंने इस पूरे पिछले पाँच साल के कार्यकाल में इस वर्तमान केंद्र सरकार की प्रताड़ना को भी एक दो बार सहा है। और यही स्थिति चंद्रबाबू नायडू जी के साथ में थी। ये तात्कालिक परिस्थितियां ज़रूर बनती हैं कि गठबंधन बन जाता है, लोग साथ में चुनाव लड़ लेते हैं, लेकिन क्या चंद्रबाबू नायडू जी भूल सकते हैं कि उन्होंने जब आंध्र प्रदेश के लिए स्पेशल पैकेज की मांग की थी, बार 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 दसियों बार वो इन्हीं प्रधानमंत्री जी के सामने उस अधिकार के लिए गए थे, तब उनको बार बार इसी सरकार ने, मोदी जी ने दुत्कार कर वापस आंध्र प्रदेश भेजा था। तो इस तरह की परिस्थितियां हैं और इस परिस्थिति में एनडीए गठबंधन शाम तक या कल तक बना रहेगा या नहीं बना रहेगा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी बात यह है, बाकी जो दल हैं उनकी या तो कोई सीट ही नहीं है या एक आध दो सीट हैं, केवल एक लोक जनशक्ति पार्टी को छोड़ दिया जाए तो उनके अलावा किसी का एनडीए में कोई अस्तित्व नहीं है। इसलिए हमें विश्वास है कि हम सरकार बनाएंगे। Madhya Pradesh में अपेक्षा अनुकूल परिणाम नहीं है, यहाँ बीजेपी की अच्छी विजय हुई है, उसके लिए मैं बीजेपी को और गुलरेज जी को बधाई देता हूँ, भले ही वो देश में हमारी सुधरती हुई स्थिति के लिए हमारी बधाई दें या न दें।
जी। नहीं नहीं, क्यों नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे? अरे आप आप गजब कर रहे हैं। शुरुआत गुलरेज भाई उससे करेंगे। गुलरेज जी।
बिल्कुल, सबसे पहले तो धन्यवाद Madhya Pradesh, और जहां पे भी जो भी जीते हैं उन सबको बधाई, चाहे वो कांग्रेस के हों या भाजपा के हों।
हम्म। वाह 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 जी जी जी
लेकिन सबसे बड़ी जीत पता है किसकी हुई है शरद जी? जनता की तो होती ही है हमेशा, वो होना भी चाहिए, लेकिन ईवीएम भी आज जीता है, चुनाव आयोग भी जीता है और तथाकथित गोदी मीडिया भी जीता है।
जी हाँ जी हाँ। आ हा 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 वाह जी जी।
अब ये किसी के ऊपर भी लठ नहीं चला सकते। और जो अभी आंकड़े बढ़ते हुए दिख रहे हैं ना मुझे,
नहीं, एग्जिट पोल की तो हार हुई है,
नहीं वो एग्जिट पोल ठीक है, वो मीडिया का एक अंग है आप कह सकते हैं।
वो गोदी मीडिया का ही भाग है पूरा का पूरा, वो स्पष्ट तौर पे हार हुई है।
अच्छा चुन, अच्छा ईवीएम और चुनाव आयोग,
ये स्थिति है, ये स्थिति है कि वो आज मुंह दिखाने की स्थिति में नहीं है।
आ, आ, आज ईवीएम हैक हुई थी कि नहीं हुई
और विपक्ष ने,
आ, आज मुझे लगता है
थी?
विपक्ष ने
सर कि ईवीएम बड़ा भावुक होगा,
आज ईवीएम
ना ना
बहुत
हैक
विपक्ष ने
भावुक
हुआ कि नहीं हुआ?
विपक्ष ने इस बार जो दबाव बनाया, विपक्ष ने जो बार बार मुद्दों की बात कही, उसका परिणाम है कि चुनाव आयोग चाहकर भी
होगा, आंखों में आंसू होंगे उसके। जी।
नहीं, चुनाव, आप ये बताइए मुझे कि
चुनाव के दौरान जिसने पक्षपात किया, आज मतदान में अभी तक की स्थिति में वो नहीं
चलिए चलिए, अरे
ईवीएम सही थी कि
कर पा रहा।
आज ये मौका नहीं, आज दोनों के लिए मुस्कुराने का मौका है।
अपराइट थी कि नहीं थी? आज, आज आज ईवीएम और चुनाव आयोग दोनों के ऊपर ये ठीकरा नहीं फोड़ सकते।
जी
अब Madhya Pradesh में क्या करेंगे जहां पर पूरी के पूरी पार्टी तेल लेने चली गई। अब गुजरात में इतने सालों के बाद आपको बमुश्किल एक सीट आती है। आप, आपका प्रदर्शन दूसरे राज्यों में देखिए, छत्तीसगढ़ में लगभग लगभग हम स्वीप कर चुके हैं और एक सीट बची है उसको भी हम जीतने वाले हैं। हिमाचल प्रदेश हमने स्वीप कर लिया, उत्तराखंड हमने स्वीप कर लिया। ये बात सच है कि केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स का मिश्रण होती है राजनीति, तो कुछ प्रांतों में, मैं खुल के कहता हूं, कुछ प्रांतों में जैसे उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, यहाँ पर जो केमिस्ट्री थी वो मैथमेटिक्स से मैच नहीं हो पाई। लेकिन जब अभी वोटों का आंकड़ा आएगा तो पिछली बार से ज्यादा वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलेंगे। और ये भी निश्चित है कि मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार हमारी सरकार बनने जा रही है।
बिल्कुल, बेशक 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 इस सरकार आप बनाने की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन बहुत दिलचस्प मामला, छत्तीसगढ़ से भी नया पैनल हमारे साथ है। भारतीय जनता पार्टी से संदीप शर्मा जी हैं और कांग्रेस से अजय साहू जी हैं। आप दोनों का बहुत स्वागत है। आ, सबसे पहले आ, मैं रिएक्शन लूंगा संदीप जी की। संदीप जी, ईवीएम अगर बोलता, जैसे कहते हैं ना कि पुराने किले के पत्थर अगर बोलते, तो आज ईवीएम कह रहा होगा कि आखिर मेरी निर्दोषता प्रमाणित हुई, मैं सत्य था, मुझ पर नाहक प्रश्न उठाए गए, लेकिन आज मेरी निर्दोषिता प्रमाणित हुई है। प्रभु तूने मेरी लाज रख ली। क्या क्या कहेंगे जी?
नहीं नहीं, ईवीएम तो सदैव निर्दोष रहा है। ये तो हमारे जो इंडी गठबंधन वाले हैं समय समय पर देख करके पलटी मारते हैं।
जी। जी।
जब इनके मन मुताबिक आता है तो सब ठीक, नहीं तो पूरा दोष जो है वो ईवीएम पर देते रहे हैं।
हम्म।
अब अभी मैं आपको बता रहा हूं, देखिए अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुआ, कांग्रेस को कोई सीट नहीं मिली, बुरी तरह से वहां हार गई है। सिक्किम के चुनाव में बड़ा इन्होंने चिल्लाहट मचाई इधर उधर, लेकिन वहां पर भी जो है कांग्रेस कुछ कर नहीं पाई। उड़ीसा में हम पहली बार, इतिहास में पहली बार सरकार बनाए जा रहे हैं और अच्छे बहुमत के साथ सरकार बन रही है, वहां भी कांग्रेस का कोई अता पता नहीं है। आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे तो 175 सीट में एनडीए के गठबंधन को 161 सीट मिली है। अब इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर जिस ढंग से बढ़त बनाई है, अभी जो चार राज्यों में चुनाव हुए हैं, चारों राज्यों में जो है इंडी गठबंधन का सुपड़ा सफाया हो गया, कहीं कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरी बात, तीसरी बार जो है नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार यहाँ पर बन रही है एनडीए की, और ये जबरदस्ती जो है मन में अपने लड्डू फोड़ रहे हैं।
जी जी।
और हमारे दिग्विजय सिंह बोल रहे हैं कि वो आ जाएंगे, वो चले जाएंगे, ये वैसे चले जाएंगे, और कोई वहां भाजपा का और वहां दो लोगों के सिवा कोई कुछ नहीं है। तो अपने यहाँ बताए ना भाई, जो भारतीय जनता पार्टी अपने आप में अकेले दो सौ चालीस, दो सौ चालीस सीट के संग आई।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, लेकिन लेकिन संदीप जी संदीप जी।
और सुनिए, मैं, मैं एक, एक लाइन बात करके खत्म कर रहा हूँ। वो कांग्रेस पार्टी जो ढंग से सौ का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाई है, वो इस तरह से यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वहां पर हम उनको ले आएंगे, सरकार बना लेंगे, मोदी जी को नहीं बनने देंगे। तो इनका कोई एजेंडा दूसरा नहीं है, केवल एक ही एजेंडा है देश में, मोदी जी एन के एन प्रकरण प्रधानमंत्री ना बने।
जी। चलिए।
इसके इनको ना देश के विकास से मतलब है, न इनको कोई गरीबों से मतलब है, और ना किसी तरह से इनको कोई दूसरा विषय का
जी जी। हो हो गई सर आपकी बात, मैं आता हूं आता हूं आपकी तरफ और आता हूं, लौटूंगा। जी चलिए, मैं लौटूंगा आपकी तरफ, लेकिन इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर, छिंदवाड़ा की जीत के नायक, पूरी पार्टी के साथ मोहन यादव जी, वीडी शर्मा जी, प्रधानमंत्री की छवि जिसने मध्यप्रदेश में बहुत अहम रोल प्ले किया, अमित शाह जी जो छिंदवाड़ा आए और रुके वहां।
जी, जी। तो ये, ये जो, जो ये।
कैलाश जी, बहुत बधाई आपको, क्लीन स्वीप की तरफ मध्यप्रदेश में बढ़ रही है और देश में सरकार बनाने की तरफ बढ़ रही है, और सबसे बड़ा किला मध्यप्रदेश में कांग्रेस का, उस पर आपने बीजेपी का परचम आप लोगों ने फहरा दिया। जी क्या कहेंगे?
जी जी, पार्टी का आदेश था कि उस सीट को जीतना है, तो हम सब लोगों ने टीम वर्क से वहाँ पर काम किया। और मुझे बहुत प्रसन्नता है कि छिंदवाड़ा में हमने आम चुनाव पहली बार बरसों बाद जीता है।
जी।
बाई इलेक्शन तो हम जीते थे एक बार वहाँ पटवा जी, पर आम चुनाव में हम पहली बार जीते हैं और ये मोदी जी के नेतृत्व का ही कमाल है, अमित शाह जी की रणनीति का कमाल है, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय मोहन यादव जी की बहुत कम समय की लीडरशिप और वीडी जी की संगठन क्षमता का कमाल है ये।
जी, जी।
कैलाश जी, मैं सोचता हूं आजकल ऐसी किताबों का बड़ा जोर है कि पंद्रह दिन में उदासी को कैसे दूर भगाएं, सफल कैसे बने, जीवन को कैसे उपयोगी बनाएं। आपके पास चुनाव जीतने के ढेर सारे नुस्खे हैं। कभी आपने सोचा कभी किताब लिखेंगे बाद में, भले ही अभी नहीं, कि कैसे छिंदवाड़ा के किले पे परचम फहराने की रणनीति बनी, हमने क्या किया, क्या-क्या मसाले मिलाए जाते हैं जीतने के लिए, पश्चिम बंगाल हो, हरियाणा हो या छिंदवाड़ा हो? जी।
ऐसा है कि यदि ईमानदारी से लिखूंगा तो लिख नहीं सकता हूँ, क्योंकि चुनाव में पता नहीं क्या-क्या करना पड़ता है।
जी। <laughs> प्रणाम है आपकी साफगोई को। जी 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 जी
<laughs> इसलिए, इसलिए क्या कुछ बातें ऐसी रहती राज की जो राज ही रहना चाहिए।
जी। वो ए, एक कव्वाली है ना कैलाश जी, राज की बात कह दूं तो जाने महफिल में फिर क्या हो। बिल्कुल सही कहा आपने। लेकिन आप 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 जिस तरह के राजनेता हैं, एक अलग शैली है आपकी, और इस शैली में आपकी विनम्र हंसी और आपका सहज रहना, ये भी आपकी चुनाव में आपकी मारक शक्ति को, मारक शब्द ना भी प्रयोग करूं तो विजय की ओर बढ़ने वाली शक्ति को अधिक प्रबल करता है, अधिक बढ़ाता है।
क्या होगा। <laughs>
आप Madhya Pradesh में जिस तरह से आपने पूरा क्लीन स्वीप की तरफ बढ़े सर, बहुत बड़ी सफलता है, क्योंकि पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश से सटा है, वहां गणित ठीक नहीं रहा।
जी,
उत्तर प्रदेश में क्या सर, आपको क्या लगता है, वहां क्या जाति का मसला चुनौती बना, संविधान बदलने वाला, ये बात नीचे तक चली गई क्या लोगों तक?
शायद हम अपनी सही बात नीचे तक नहीं पहुंचा पाए और वो उनकी गलत बात नीचे तक पहुंचा पा पहुंचा दिया उन्होंने।
जी
उन्होंने कह दिया हम आरक्षण ख़त्म कर देंगे, हम संविधान बदल देंगे, चार सौ सीट आ गई तो, तो ये शायद वो लोग पहुंचाने में सफल हुए और हम शायद अपनी बात उन तक पहुंचाने में सफल नहीं हो पाए।
कैलाश जी, Madhya Pradesh का रुतबा और Madhya Pradesh का प्रभाव और बढ़ा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश जो सबसे बड़ा देश का आबादी वाला और विधानसभा लोकसभा वाला राज्य है, वहां प्रदर्शन ठीक नहीं रहा, जो भी कारण है आप लोग समझेंगे ही। गुजरात में कम सीटें हैं Madhya Pradesh की तुलना में, राजस्थान में प्रदर्शन चुनौतीपूर्ण ही कहूंगा मैं। तो कुल मिलाकर Madhya Pradesh का एक रुतबा और दबदबा बढ़ा है, और अब आप लोगों की जिम्मेदारी भी है कि ये अगले पांच साल जो आपकी सरकार के हैं, क्योंकि तीन चार महीने तो चुनाव में ही निकल गए, अब आप अपने गवर्नेंस के मॉडल से भी केंद्र सरकार को और प्रसन्न होने का अवसर दें।
निश्चित रूप से डबल इंजन की सरकार प्रदेश में बहुत अच्छा काम करेगी और हम Madhya Pradesh को एक विकसित प्रदेश बनाएंगे, इसके लिए संकल्पबद्ध है।
आखिरी सवाल कर रहा हूं कैलाश जी, आखिर जवाहरलाल नेहरू जी के रिकॉर्ड को तो बराबर करने की तरफ बढ़ रही है, बिल्कुल साफ आसार हैं कि आप हैट्रिक बनाकर वो रिकॉर्ड बराबर कर लेंगे। उनतीस के लिए आप क्या कहेंगे, क्या ऑल टाइम रिकॉर्ड बना सकती है बीजेपी या बनाने के लिए प्रतिबद्ध है?
देखिए, हम हमेशा कोशिश करते हैं कि हमारा सर्वश्रेष्ठ दें और सर्वश्रेष्ठ परिणाम लाएं, और इसमें हम हमेशा लगे रहते हैं। आज चुनाव ख़त्म हो गए, परिणाम आ गया, उसके बाद हम कल से ही लग जाएंगे वापस जनता की सेवा करने के लिए और उनका दिल जीतने के लिए। तो अगले चुनाव की तैयारी हम कल से ही प्रारंभ कर देंगे। तो ये हमारी पार्टी की विशेषता है कि हम कभी एक दिन भी घर में चुप नहीं बैठते हैं।
जी।
जीत मिल गई तो फिर जनता की सेवा और ज़्यादा तेज़ी से करो, तो और ज़्यादा तेज़ी से जनता के बीच में जाकर उनकी सेवा करेंगे।
कैलाश जी, यही बात हमसे बंसल न्यूज़ से बातचीत में अमित शाह जी ने कही थी कि हम अगले दिन से ही चुनाव की तैयारी शुरू कर देते हैं, और निश्चित तौर पर चुनाव प्रबंधन के आप भी एक माहिर प्लेयर हैं, आपने वही बात कही। नीतीश कुमार जी को डिप्टी पीएम का पद ऑफर किया जा सकता है, ऐसी सूत्रों के मुताबिक खबर आ रही है, कोई प्रतिक्रिया आपकी?
पता नहीं मुझे, नहीं, इसके ऊपर मैं कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करूंगा। ये मेरे, ये मेरा सब्जेक्ट ही नहीं, मेरा विषय नहीं है, प्रधानमंत्री जी का प्रिविलेज है और उसके ऊपर मैं कुछ नहीं बोल सकता।
छिंदवाड़ा का सब्जेक्ट था आपने और डिस्टिंक्शन के साथ आप पास हुए हैं छिंदवाड़ा में।
जी, छिंदवाड़ा, मंडला, बालाघाट, ये सब हमारे लिए चैलेंजिंग सीट थी, सब हमने जीती।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, महाकौशल जोन पूरा आपके पास था।
धार, झाबुआ, खंडवा, खरगोन, और खंडवा, खरगोन, झाबुआ बाद में इधर लग गए थे हम, तो वहाँ पर भी बढ़िया हो गया परिणाम।
जी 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 तो मतलब कह सकते हैं कि कैलाश जी का जादू खूब चला है बीजेपी के साथ।
पार्टी का और मोदी जी का जादू, अपना कुछ नहीं, अपन तो कार्यकर्ता है।
<laughs> जी, कुछ गुनगुनाने का मन कर रहा हो तो गुनगुना सकते हैं हमारे साथ, आपके सुरीले कंठ के बहुत मुरीद हैं।
अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी बहुत लोग यहाँ खड़े, अभी बहुत लोग हैं, बाद में गुनगुनाएंगे, कभी बाद में गुनगुनाएंगे।
अभी नहीं जी जी जी, चलिए चलिए, बहुत शुभकामनाएं कैलाश जी, बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए बंसल न्यूज से।
धन्यवाद।
तो Kailash Vijayvargiya जी थे, बहुत संतुलित, संयमित, और ये कैलाश जी का वो रूप और स्वरूप है, क्योंकि वो जानते हैं कि कई बार कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जब आप और बहुत संयम के साथ बहुत, और छिंदवाड़ा की लड़ाई उन्होंने जिस तरह से लड़ी है वो बहुत ही अलग एक विषय है। चलिए, और चुनाव आयोग भी जाने की बात चल रही है, तो वहां जाकर क्या कहेगा कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल, यानी मसला पूरी तरह से ईवीएम वाला छूटा नहीं है। ईवीएम भैया अगर हमने कुछ कह दिया हो तो माफ़ कीजिएगा, हो सकता है कि आपकी <laughs> शिकायत किसी और रूप में हो रही हो। तो शाम को चुनाव आयोग जाएगा कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल, ऐसी बात सामने आ रही है। अब क्या कहेगा, इसको लेकर क्या ऑथेंटिक बात है, ये थोड़ा स्पष्ट करना बाद में ज़रूरी होगा। बहरहाल संदीप जी ने अपनी बात कह ली है। अजय साहू जी का अवसर है छत्तीसगढ़ चलने का, तो अजय जी की तरफ चलते हैं और मेरी सहयोगी साक्षी मेरे साथ अब इस क्रम को आगे बढ़ाती रहेंगी। बहुत स्वागत साक्षी आपका भी। अजय जी, आपकी टिप्पणी, संदीप जी अपनी बात कह चुके। जी
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव से पहले 400 पार की बात करती थी, लेकिन आए हुए नतीजों को देखें तो दो में भारतीय जनता पार्टी आकर के रुक गई है।
हम्म।
अब अब बात यह है कि 410 वर्ष के कार्यकाल के बारे में एक बात नहीं करते हैं, पूरे इलेक्शन कैंपेन में सिर्फ मंगलसूत्र की बात करते हैं, गाय की बात करते हैं, भैंस की बात करते हैं, मटन मुर्गा मछली की बात करते हैं, तो ये किस मुद्दों पर चुनाव लड़े हैं इसको दर्शाता है। हम अगर अयोध्या में राम मंदिर की बात करें, जो भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा मुद्दा रहा, तो फैजाबाद सीट जो है वहां से भारतीय जनता पार्टी को करारी शिकस्त मिली है। भगवान राम का किरदार रील में निभाने वाले अरुण गोविल को इन्होंने मेरठ से प्रत्याशी बनाया था, जिनको हार का सामना लगभग वो हार का सामना करने के बहुत नजदीक पहुंच चुके हैं। तो भारतीय जनता पार्टी को अपनी पीठ में देखना होगा कि उसने देश को किस तरीके से गुमराह किया। और ये भी बात अभी भविष्य के गर्भ में है कि प्रधानमंत्री जी न, प्रधानमंत्री पद की शपथ क्या नरेंद्र मोदी जी लेंगे या इनके घटक घटक दल जो हैं एनडीए के वो इनका साथ छोड़ करके जाएंगे और इंडी, इंडिया जो गठबंधन है उसके साथ आकर के अपने आप को सुरक्षित महसूस करेंगे। सब भविष्य के गर्भ में है। आज तो मतगणना का दिन है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का घमंड तोड़ने में देश की जनता ने जो सहयोग कांग्रेस पार्टी को किया, इंडिया अलायंस को किया और जो जनादेश आया है उसको हम सिरोधार्य करते हैं और निश्चित तौर पर हम फिर से संघर्ष करेंगे और फिर से मेहनत करेंगे और मजबूत विपक्ष के रूप में हम लड़ाई आगे लड़ेंगे।
छत्तीसगढ़ में क्या हुआ साहू साहब? अच्छी टक्कर मानी जा रही थी, शुरू शुरू के रुझान बता रहे थे कि तीन चार सीटों पर अच्छी लड़ाई हो सकती है, अब सिर्फ कोरबा तक सिमट कर रह गई, क्या कारण देखते हैं आप?
निश्चित तौर पर जब इलेक्शन कैंपेन शुरू हुआ और पूरे इलेक्शन कैंपेन के दौरान ये लग रहा था कि हम पाँच छह सीटों पर मजबूत स्थिति में हैं, लेकिन हमारे कार्यकर्ताओं ने जी तोड़ मेहनत की, हमारे नेताओं ने जी तोड़ मेहनत की, लेकिन उसके बाद भी जो परिणाम आए वो निश्चित तौर पर निराशाजनक है। इसकी समीक्षा हम करेंगे और कहां पर हमसे गलतियां हुई हैं हम उसको सुधारने का निश्चित तौर पर पूरा प्रयास करेंगे।
देवदत्त जी, क्या दिखता है आपको वरिष्ठ पत्रकार के नाते, अब आगे आपको परिस्थितियां कैसी दिखती हैं? आज अभी से चर्चा शुरू हो गई है, आ, सेटिंग्स शुरू हो गई होंगी, अब दोनों ही पार्टियों के लिए क्या फिगर आपको दिखता है? अगर कांग्रेस ठहरती है, नतीजों की मैं बात कर रहा हूं, अभी तो रुझानों में वो 225 प्लस पर खड़ी है और 290 प्लस पर खड़ी है भारतीय जनता पार्टी। कभी ये 297 होता है, कभी 295 होता है, कभी कांग्रेस 230 पहुंचती है, फिर उसके बाद पीछे लौटती है, दो दो चार चार पाँच पाँच घटत बढ़त चल रही है। आपको लगता है अगर कांग्रेस 235-40 के आसपास ठहरती है नतीजों में, तो क्या वो सरकार बनाने की पुरजोर कोशिश कर सकती है?
देखिए, पिछले 2014 और 2019 के बाद अब ये नई परिस्थिति बनी है जहां सबको संभावनाओं के द्वार मतदाताओं ने खोल दिए हैं कि आपने इतना जोर इन दिनों प्रचार में लगाया, इतनी सीटें ली, अभी आप और जोर लगाइए और जोर तोड़ करिए।
हम्म।
और ऐसे नेता मौजूद हैं, कुछ सीटों के साथ मौजूद हैं जिनका कोई भरोसा नहीं कि वो कब कहाँ किस मुद्दे पर समझौता करके किसके साथ हो जाएं। इसलिए संभावनाएं मतदाताओं ने अभी भी दी हुई हैं सबको कि आप और प्रयास कर लीजिए। भाजपा जहां अपने लगातार गठबंधन के साथ बहुमत की ओर है, लेकिन जो कहते हैं ना तुम्हारी भी जय जय तुम्हारी भी जय जय, कांग्रेस और उसके सहयोगी दल भी कोई निराश नहीं है क्योंकि उनको भी संभावनाएं दी हैं।
लेकिन मैं देख रहा था देवदत्त जी, मतलब आप देखिए वक्त कैसे ने, वक्त ने कितना बढ़िया पलटा खाया है एक तरह से। चिराग पासवान कह रहे हैं, मैं आपके साथ हूं, खड़ा हुआ हूं चट्टान की तरह।
हम्म जी
अब चिराग पासवान जी को ये कहने की जरूरत क्यों पड़ रही है? मतलब अपना इंपॉर्टेंस दिखाने की कोशिश आप देखिए कि साहब मैं साथ खड़ा हुआ हूं आपके, कहीं हिलने डुलने वाला नहीं हूं।
बिल्कुल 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 ये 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 जो होगा ना, अब यही होना है कि आपको ये कहने की ज़रूरत नहीं थी, आप जीते ही उन्हीं की दम पे हैं, लेकिन अभी ये कहेंगे कि आप हमारी तरफ भी देखो, हम जा स, जा भी सकते हैं इसकी तरफ, ये भी हो सकता है।
हम्म।
नीतीश कुमार जी के बारे में सब लोग जानते ही हैं कि उनका कोई भरोसा नहीं, तो लेकिन जो है पूरा अब मैनेजमेंट पे आ गया है कि रणनीतिकार उनके किस तरह से उसको हैंडल करते हैं, किस तरह से ले जाते हैं। लेकिन जो है मतदाता ने ये बता दिया कि आपके वादे दावे कुछ भी हों, होगा वही देश में जो हमारे इरादे होंगे। और उन्होंने अपने इरादे जाहिर कर दिए कि ना कोई घमंड में रहे, ना कोई अति आत्मविश्वास में रहे, हम जो हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात की।
बिल्कुल सर ने सही बात की है। और शरद जी, राजनीति जी बिल्कुल, तो देखिए यहाँ पर बीजेपी में बड़े जश्न की तैयारी देखी जा रही है।
साक्षी, कुछ डेवलपमेंट्स हैं, जरा बता दीजिए हमको। हाँ
ये तमाम तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। शाम पांच बजे, बजे कार्यकर्ताओं को कार्यालय पहुंचने का संदेश दिया गया है। जैसे ही घड़ी में शाम के पांच बजेंगे, कार्यकर्ताओं को कार्य कार्यालय में पहुंचने का संदेश दिया गया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाम सात बजे बीजेपी मुख्यालय जाएंगे, शाम पांच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे राहुल गांधी। परिणामों के बीच में ये सियासी हलचल आप तक पहुंचा रहे हैं। शाम को चुनाव यहां पर चर्चा भी करेंगे, चुनाव को लेकर धीमी काउंटिंग की शिकायत भी करेंगे। तो नीतीश को डिप्टी पीएम का ऑफर कर रहा है इंडिया गठबंधन, सूत्रों से ये बड़ी जानकारी। दिल्ली में जेपी नड्डा के घर में एक बड़ी बैठक जो है वो फिलहाल जारी है। प्रधानमंत्री मोदी शाम सात बजे बीजेपी मुख्यालय पहुंचेंगे और शाम पांच बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस राहुल गांधी भी करेंगे। तो देखिए सियासी हलचल दोनों ही पार्टियों की ओर से, दोनों ही गठबंधन पार्टियों की ओर से जारी है। धीमी काउंटिंग की शिकायत भी कांग्रेस नेताओं की ओर से की जाएगी। तो ये परिणामों के बीच में परिणाम आने का ये सिलसिला जारी है और ऐसे में सियासी हलचल भी तेज हो चुकी है।
बिल्कुल, और एक और बड़ी खबर यह मिल रही कि केरल के त्रिशूर में भारतीय जनता पार्टी इतिहास बनाने की तरफ बढ़ती हुई चल रही।
जी।
टीम से जरूर मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसका अपडेट हमको दें कि वो सीट भारतीय जनता पार्टी अपनी झोली में डालने की तरफ बढ़ रही है, तो त्रिशूर में क्या इतिहास बना सकती है केरल में। ये बहुत ही रिमार्केबल अचीवमेंट होगा बीजेपी का, बहुत ही महत्वपूर्ण ये उनके लिए एक घटनाक्रम होगा। और आपको ये भी बता दें कि दिग्विजय सिंह जी को कड़ी चुनौती देकर राजगढ़ में तमाम पूर्वानुमानों को पीछे धकेलने वाले रोडमल नागर जी से हमारे संवाददाता ने बातचीत की है। देखिए क्या कुछ कहा रोडमल नागर जी से, सुनते हैं।
कह सकते हैं कि आप जीते हुए उम्मीदवार सांसद बनने जा रहे हैं, रोडमल नागर हैं, उनसे बात करेंगे। सर, एक बार फिर से तीसरी बार जनता का आशीर्वाद मिला।
देखिए, मैं जनता को बहुत बहुत बधाई देता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, मतदाताओं का आभार प्रकट करता हूं। और फिर से मतदाताओं ने विकास को चुना है, विकास के प्रति विश्वास प्रकट किया है। नरेंद्र मोदी जी की सरकार की जो नीतियां हैं, मध्य प्रदेश की सरकार ने जिस प्रकार से उसको लागू की है और जिस तरह से जनता के हितों का लाभ हुआ है, जनता को फायदा मिला है और वही जनता ने विश्वास प्रकट किया है, मतदाताओं ने विश्वास प्रकट किया है। और ये हम सब देख रहे हैं कि ये विकास के विश्वास की और कार्यकर्ताओं के प्रयास की जीत है।
खासतौर से जैसे ही दिग्विजय सिंह यहाँ से उम्मीदवार घोषित हुए, एक बड़ी हॉट सीट यहाँ पर बन गई थी, तो क्या लगा कि आपके मन में भी होगा कि हाँ बहुत ज्यादा मेहनत करना है?
देखिए, चुनाव तो चुनाव होता है और हर चुनाव में मेहनत तो होती है और निश्चित ही ये बात बिल्कुल ठीक है कि दिग्विजय सिंह जी का बड़ा नाम है, लेकिन वो नाम बड़ा था, जनता का विश्वास भारतीय जनता पार्टी के साथ था और कार्यकर्ताओं का प्रयास था, जिसकी वजह से ये परिणाम हमें दिखाई दे रहे हैं।
खासतौर से हम लोग भी जब चुनाव प्रचार में आए थे तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग ऐसे थे जो आपसे नाराज थे कि हम अपने सांसद से नाराज हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाना है।
देखिए, ये तो क्या विपक्षी, जैसा आपने कहा ना कि हमारे जो विरोध में प्रत्याशी थे उन्होंने एक सिनेरियो जो सेट किया था और एक माहौल बनाने की कोशिश की थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और जनता बहुत समझू है, जो ऑन एक्चुअल था वो उन्होंने किया है। उनका प्रयास उनकी जगह, कार्यकर्ताओं का और पार्टी का प्रयास अपनी जगह, और परिणाम मतदाताओं ने ये दिया है।
बीजेपी एक और नारा दे रही थी अब की बार 400 पार, लेकिन कहीं ना कहीं इस तरीके से हम दिल्ली में घटनाक्रम देख रहे हैं, वो आंकड़ा पहुंच नहीं पाया, क्या लगता है?
देखिए, लोग ये तो भूल ही गए कि दो सौ बहत्तर में सरकार बननी है और इसलिए चर्चा 400 पार की ही रही। कहीं से ये समझ में नहीं आया कि सरकार नहीं बनने देने के लिए क्या करना।
और निश्चित रूप से ये मान करके चले कि थोड़ा कहीं एक आध जगह हमने कहीं ना कहीं चूक हुई होगी जिसका विश्लेषण करेंगे, नहीं तो जिस जिस प्रदेश में जो जो सोचा गया था वो सारे नतीजे सामने आ रहे हैं। एक उत्तर प्रदेश को छोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग पूरा देश में वो नतीजे सामने आ रहे हैं।
तो बिल्कुल स्पष्ट तौर पर यही कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी की विकास की गारंटियों पर जनता ने मोहर लगाई है और यही कहना है कि तीसरी बार राजगढ़ से भी जनता ने उन्हें आशीर्वाद देकर सांसद बनाया। सुनील सिंह के साथ सूरज शर्मा, बंसल न्यूज, भोपाल।
चलिए, जहां हम बैठे हैं उस लोकसभा क्षेत्र की भी बात कर लें। तीन लाख से ज्यादा की लीड हो गई है भोपाल में भारतीय जनता पार्टी के अरुण श्रीवास्तव जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। तो आलोक शर्मा तीन लाख से अधिक की लीड लेकर निर्णायक विजय की तरफ बढ़ चले हैं। निश्चित तौर पर माना जा रहा था कि ये लीड तीन, साढ़े तीन नहीं चार से पांच के बीच की भी होगी, तो हो सकता है आगे ये विजय उस तरफ भी बढ़े। भोपाल भी उन लोक।